कल रात एक ऐसा वाकया हुआ जिसने मेरी जिंदगी के कई पहलुओं को छू लिया। करीब सात बजे होंगे, शाम को मोबाइल बजा। उठाया तो उधर से रोने की आवाज। मैंने शांत कराया और पूछा कि भाभी जी आखिर हुआ क्या? उधर से आवाज आई, आप कहाँ हैं और कितनी देर में आ सकते हैं? मैंने कहा, आप परेशानी बताइए। और भाई साहब कहाँ हैं? माताजी किधर हैं? आखिर हुआ क्या? लेकिन उधर से केवल एक रट कि आप आ जाइए। मैंने आश्वासन दिया कि कम से कम एक घंटा पहुंचने में लगेगा। जैसे तैसे पूरी घबराहट में पहुंचा। देखा तो भाई साहब, हमारे मित्र जो जज हैं, सामने बैठे हुए हैं। भाभी जी रोना चीखना कर रही हैं। बारह साल का बेटा भी परेशान है, नौ साल की बेटी भी कुछ नहीं कह पा रही है। मैंने भाई साहब से पूछा कि आखिर क्या बात है। भाई साहब कोई जवाब नहीं दे रहे थे। फिर भाभी जी ने कहा, ये देखिए तलाक के पेपर, ये कोर्ट से तैयार करा के लाए हैं, मुझे तलाक देना चाहते हैं। मैंने पूछा, ये कैसे हो सकता है? इतनी अच्छी फैमिली है, दो बच्चे हैं, सब कुछ सेटल्ड है। प्रथम दृष्टि में मुझे लगा यह मजाक है, लेकिन मैंने बच्चों से पूछा, दादी किधर है? बच्चों ने बताया, पापा ने उन्हें तीन दिन पहले आगरा के वृद्धाश्रम में शिफ्ट कर दिया है। मैंने घर के नौकर से कहा, मुझे और भाई साहब को चाय पिलाओ। कुछ देर में चाय आई। भाई साहब को बहुत कोशिशें की चाय पिलाने की, लेकिन उन्होंने नहीं पी और कुछ ही देर में वो एक मासूम बच्चे की तरह फूट फूट कर रोने लगे। बोले, मैंने तीन दिन से कुछ भी नहीं खाया है। मैं अपनी इकसठ साल की मां को कुछ लोगों के हवाले करके आया हूं। पिछले साल से मेरे घर में उनके लिए इतनी मुसीबतें हो गईं कि पत्नी ने कसम खा ली कि मैं मां जी का ध्यान नहीं रख सकती। ना तो ये उनसे बात करती थी और ना ही मेरे बच्चे बात करते थे। रोज मेरे कोर्ट से आने के बाद मां खूब रोती थी। नौकर तक भी अपनी मनमानी से व्यवहार करते थे। मां ने दस दिन पहले बोल दिया, बेटा तू मुझे ओल्ड एज होम में शिफ्ट कर दे। मैंने बहुत कोशिशें की पूरी फैमिली को समझाने की, लेकिन किसी ने मां से सीधे मुंह बात नहीं की। जब मैं दो साल का था तब पापा की मृत्यु हो गई थी। दूसरों के घरों में काम करके मुझे पढ़ाया, मुझे इस काबिल बनाया कि आज मैं जज हूं। लोग बताते हैं, मां कभी दूसरों के घरों में काम करते वक्त भी मुझे अकेला नहीं छोड़ती थी। उस मां को मैं ओल्ड एज होम में शिफ्ट करके आया हूं। पिछले तीन दिनों से मैं अपनी मां के एक एक दुख को याद करके तड़प रहा हूं, जो उसने केवल मेरे लिए उठाए। मुझे आज भी याद है जब मैं टेंथ की परीक्षा में अपीयर होने वाला था। मां मेरे साथ रात रात भर बैठी रहती। एक बार मां को बहुत फीवर हुआ, मैं तभी स्कूल से आया था। उसका शरीर गर्म था, तप रहा था। मैंने कहा, मां तुझे फीवर है। हंसते हुए बोली, अभी खाना बना रही थी इसलिए गर्म है। लोगों से उधार मांगकर मुझे जज बनाया। मुझे ट्यूशन तक नहीं पढ़ाने देती थी कि कहीं मेरा टाइम खराब ना हो जाए। कहते कहते रोने लगे और बोले, जब ऐसी मां के हम नहीं हो सके तो हम अपने बीबी और बच्चों के क्या होंगे।
हम जिनके शरीर के टुकड़े हैं, आज हम उनको ऐसे लोगों के हवाले कराए जो उनकी आदत, उनकी बीमारी, उनके बारे में कुछ भी नहीं जानते। जब मैं ऐसी मां के लिए कुछ नहीं कर सकता तो मैं किसी और के लिए भला क्या कर सकता हूं? आजादी अगर इतनी प्यारी है और मां इतनी बोझ लग रही है तो मैं पूरी आजादी देना चाहता हूं। जब मैं बिना बाप के पल गया तो ये बच्चे भी पल जाएंगे, इसीलिए मैं तलाक देना चाहता हूं। सारी प्रॉपर्टी इन लोगों के हवाले करके उस ओल्ड एज होम में रहूंगा। कम से कम मैं मां के साथ रह तो सकता हूं। और अगर इतना सब कुछ करके मां आश्रम में रहने के लिए मजबूर है तो एक दिन मुझे भी आखिर जाना ही पड़ेगा। मां के साथ रहते रहते आदत भी हो जाएगी, मां की तरह तकलीफ तो नहीं होगी। जितना बोलते उससे भी ज्यादा रो रहे थे। बातें करते करते रात के साढ़े बारह हो गए। मैंने भाभी जी के चेहरे को देखा, उनके भाव भी प्रायश्चित्त और ग्लानि से भरे हुए थे। मैंने ड्राइवर से कहा, अभी हम लोग आगरा जाएंगे। भाभी जी और बच्चे हम सारे लोग आगरा पहुंचे। बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट करने पर गेट खुला। भाई साहब ने उस गेटकीपर के पैर पकड़ लिए, बोले, मेरी मां है, मैं उसको लेने आया हूं। चौकीदार ने कहा, क्या करते हो साहब? भाई साहब ने कहा, मैं जज हूं। उस चौकीदार ने कहा, जहां सारे सबूत सामने हैं, तब तो आप अपनी मां के साथ न्याय नहीं कर पाए, औरों के साथ क्या न्याय करते होंगे साहब? इतना कहकर हम लोगों को वहीं रोककर वह अंदर चला गया। अंदर से एक महिला आई जो वार्डन थी। उसने बड़े कातर शब्दों में कहा, दो बजे रात को आप लोग ले जाके कहीं मार दें तो मैं अपने ईश्वर को क्या जवाब दूंगी? मैंने सिस्टर से कहा, आप विश्वास करिए, ये लोग बहुत बड़े पश्चाताप में जी रहे हैं। अंत में किसी तरह उनके कमरे में ले गईं। कमरे में जो दृश्य था उसको कहने की स्थिति में मैं नहीं हूं। केवल एक फोटो जिसमें पूरी फैमिली है, और वो भी मां जी के बगल में, जैसे किसी बच्चे को सुला रखा है। मुझे देखी तो उनको लगा कि बात न खुल जाए, लेकिन जब मैंने कहा हम लोग आपको लेने आए हैं, तो पूरी फैमिली एक दूसरे को पकड़कर रोने लगी। आसपास के कमरों में और भी बुजुर्ग थे, सब लोग जागकर बाहर तक ही आ गए। उनकी भी आंखें नम थीं। कुछ समय के बाद चलने की तैयारी हुई। पूरे आश्रम के लोग बाहर तक आए। किसी तरह हम लोग आश्रम के लोगों को छोड़ पाए। सब लोग इस आशा से देख रहे थे कि शायद उनको भी कोई लेने आए। रास्ते भर बच्चे और भाभी जी तो शांत रहे, लेकिन भाई साहब और माताजी एक दूसरे की भावनाओं को अपने पुराने रिश्ते पर बिठा रहे थे। घर आते आते करीब तीन बज गया। भाभी जी भी अपनी खुशी की चाबी कहां है ये समझ गई थी। मैं भी चल दिया, लेकिन रास्ते भर वो सारी बातें और दृश्य घूमते रहे। मां केवल मां है, उसको मरने से पहले ना मारें।
मां हमारी ताकत है, उसे बेसहारा ना होने दें। अगर वह कमजोर हो गई तो हमारी संस्कृति की रीढ़ कमजोर हो जाएगी। बिना रीढ़ का समाज कैसा होता है, किसी से छुपा नहीं। अगर आपकी परिचित परिवार में ऐसी कोई समस्या हो तो उसको ये जरूर पढ़ाएं, बात को प्रभावी ढंग से समझाएं, कुछ भी करें, लेकिन हमारी जननी को बेसहारा बेघर न होने दें। अगर मां की आंख से आंसू गिर गए तो ये कर्ज कई जन्मों तक रहेगा, यकीन मानना सब होगा। तुम्हारे पास पर सुकून नहीं होगा। सुकून सिर्फ मां के आंचल में होता है, उस आंचल को बिखरने मत देना। तो आपको यह कहानी कैसी लगी, प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।